कांग्रेस नेता shashwat gautam खासे नाराज हैं और उनकी नाराजगी की वजह यह है कि उन्होंने आरोप लगाया है कि चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor ने उनके कंटेंट को चोरी किया है और उसके बाद उन्होंने अपना कैंपेन बात बिहार की लॉन्च किया है। हमें बात करने के लिए हमारे साथ shashwat gautam खुद मौजूद है। शाश्वत, क्या मामला क्या है आखिर जिसको लेकर आपकी नाराजगी इतनी है Prashant Kishor से?
देखिए, नाराज़गी नहीं है, मुझे लगता है कि ये clear cut intellectual property rights का इन्फ्रिंजमेंट का मामला है। बिहार की बात जो है, बिहार के आंकड़ों के आधार पर जनता के बीच में जागृति, अवेयरनेस फैलाने के लिए, जिसमें नेताओं के चेहरे ना होकर के आंकड़े हों, आइडियाज़ ऐसा हो कि जिससे लोगों को आसानी से समझ में आ जाए। ये कैंपेन था बिहार की बात डॉट इन, जो कि 7 जनवरी को रजिस्टर किया गया था। आनन फानन में सोलह जन सोलह फरवरी को बारह बज के अंठावन मिनट दोपहर में Prashant Kishor बात बिहार की डॉट इन रजिस्टर करते हैं और बिना वेबसाइट को तैयार किए हुए, बिना सोशल मीडिया हैंडल्स को बनाए हुए, एक फ्लायर के माध्यम से वो जिन्होंने उन्होंने वो फ्लायर जो है हर किसी को दिया है अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये लोगों के साथ उन्होंने लॉन्च किया। अब बात यह है कि इसका तो प्रमाणिक डिजिटल प्रमाण है कि ये एग्जैक्टली बिहार की बात का जो लोगो है, इसी रंग का, इसी प्रारूप का लोगो बहुत पहले से डिज़ाइन किया जा रहा था, जिसका मेरे पास इंफॉर्मेशन है। तो आज के डेट के अंदर जब हम ये देख रहे हैं कि, कि ये कहीं ना कहीं इस चीज़ को कॉपी किया गया है, और दूसरी बात ये है कि अगर ये कॉपी किया गया है तो इसके ऊपर कानून, कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। तो मोटी बात यही है कि उस आइडिया को, उसका लोगो को डोमेन नेम से मिलता जुलता एक नया डोमेन नेम उसके और, और उसके बाद से उसको एक चुनावी शिगुफा के तौर पर उसको लॉन्च किया गया, बिना इस बात को तथ्यों को खंगाले हुए कि इसी नाम से, इसी मिलते जुलते नाम से, इसी आइडिया के ऊपर कोई और कर। तो ये सीधे तौर पर किसी ना किसी तरीके से चुराया गया है, लिया गया है, और यही मसला है।
शाश्वत, लेकिन सेम नहीं है डोमेन नेम जो आप कह रहे हैं, आपकी अब डोमेन नेम अलग है, उसका अलग है, सिर्फ हेरा फेरी है शब्दों का इधर उधर।
आप इंडिया टुडे से हैं या आज तक से हैं, अगर मैं टुडे इंडिया के नाम से एक न्यूज़ चैनल लॉन्च कर दूं कल, तो क्या इंडिया टुडे ग्रुप को नहीं प्रॉब्लम होगा? क्या मैं तक आज के नाम से अगर लॉन्च, लॉन्च कर दूं, उन्हीं शब्दों को दो इस्तेमाल के, और भारत में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स बहुत क्लियरली हैं कि अगर एग्जैक्टली शब्दों से मिलता जुलता अगर रीफ्रेजिंग आप करते हैं तो इन्फ्रिंजमेंट है, चाहे वो रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क हो या ना हो। चूँकि मैंने वेबसाइट रजिस्टर करवा लिया है, उसका प्रमाण है, उसका रिसीट है, और ठीक उसका मिलता एक बिहार की बात में बात को आप पहले ले गए हैं और बाकी सब चीज़ वैसा है, तो ये कहीं ना कहीं इन्फ्रिंजमेंट है। इस पे कहीं कोई क्वेश्चन नहीं है, मतलब ये क्लियर कट मामला है, इस पे डिस्प्यूट नहीं किया जा सकता है।
आप कह रहे हैं ये सारा जो कंटेंट है वो आपका आइडियाज़ है, आपने पहले से कंसेप्चुअलाइज किया हुआ था, तो ये आखिर Prashant Kishor के पास पहुंचा कैसे?
जी। मेरे कार्यालय में ओसामा खुर्शीद नाम के एक व्यक्ति सहयोगी के तौर पे, वो मेरे एम्प्लॉय नहीं थे, वो सिर्फ और सिर्फ सहयोगी के तौर पे, जिनको कोई ना कभी पैसा दिया गया, वह राजनीतिक रूप से मुझसे जुड़ना चाहते थे।
तो वो यंग स्टूडेंट लीडर भी रहे पटना यूनिवर्सिटी के, तो वो आए मेरे साथ इन्वॉल्व हुए। वही ओसामा खुर्शीद को Prashant Kishor ने जॉइंट सेक्रेटरी के पद पर पटना यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़वाया था अट्ठारह उन्नीस में, जिसका भी डॉक्यूमेंट्री प्रूफ वह है। Prashant Kishor की इन्वॉल्वमेंट पटना यूनिवर्सिटी के इलेक्शन में जग जाहिर है। ओसामा खुर्शीद ने ये सारे चीज़ें जो है Prashant Kishor को जाकर के बताई हैं, उनको दी हैं, ट्रांसफ़र किया है और इस तरीके से किया है कि जहां मुझे पता ही ना चले। तो इस वजह से ये मामला जो है चोरी और एक षड्यंत्र के अंतर्गत किसी की बौद्धिक संपदा को चुरा करके गलत तरीके से इस्तेमाल करने का बनता है।
तो इसको लेकर आपने कार्रवाई भी कुछ की है Prashant Kishor के खिलाफ?
हमने दो अलग-अलग मामले दर्ज किए हैं। पहला मामला जो है थाने के अंदर है, जो कि आईपीसी 420, 406, 461, 468, 469, 471, 120 बी के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है पाटलिपुत्र थाना में। दूसरा मामला जो है सेक्शन 9 और सेक्शन 20 के अंतर्गत पटना सिविल कोर्ट के अंदर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के वायलेशन के अंतर्गत दर्ज किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर Prashant Kishor क्लेम कर रहे हैं कि वो बहुत बौद्धिक हैं और हो सकते हैं, मैं इस पर डाउट नहीं कर रहा हूँ, युवाओं को प्रेरणा देना चाहते हैं, तो उनको अपने आंकड़ों के बारे में बताना चाहिए कि उन्होंने कहाँ ग्रेजुएशन किया, कहाँ इंजीनियरिंग किया, तीन साल में किया, चार साल में किया, निन्यानवे परसेंट आया, पंचानवे परसेंट आया। युवाओं को भी थोड़ा प्रेरणा मिले कि किसी टॉपर के साथ वो जुड़ रहे हैं।
यूएन में काम किया ऐसा वो दावा करते हैं।
तो अगर वो दावा करते हैं तो उसका वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दिखा दें, उससे भी बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। अपने एकेडमिक क्रेडेंशियल्स के बारे में बता दें, कहाँ से किया है, क्या नाम है, किस साल किया है। तीसरी चीज़ ये है कि अगर वह युवाओं का, बिहार के युवाओं का फ़ोन नंबर अपने वेबसाइट पे कलेक्ट कर रहे हैं तो उस वेबसाइट पे क्लैरिफाई करें कि इन फ़ोन नंबर का इस्तेमाल वह किसी चुनाव प्रचार के लिए नहीं करेंगे, नहीं तो वो युवाओं को दिशा भ्रमित करके उन, उनका नंबर ले रहे हैं, उनका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं, जिस, जिस उस डेटा को वो किसी चुनावी पार्टी को बेच सकते हैं और उससे वो पैसा कमा सकते हैं।
लेकिन Prashant Kishor आपके आरोपों को खारिज कर रहे हैं, कह रहे हैं आप थोड़ी देर के लिए अपना फेम पाने के लिए आप इस तरीके के आरोप उनके ऊपर लगा रहे हैं।
देखिए, मेरा बैकग्राउंड ये समझ लीजिए, मैं यूएस के अंदर सिविल सर्वेंट रहा हूँ, मैं वाटर कमीशन में काम किया है, एनालिटिक्स डिवीजन में काम किया है, मेरा एक, एक सर्टन एकेडमिक बैकग्राउंड रहा है, मैं दस साल से ऊपर वहाँ रहा हूँ। उसके अलावा मैं जब यहाँ भी आया तो मैं निदेशक के पद पर रहा सेंटर फॉर इकोनॉमिक पॉलिसी में। उसके अलावा मैंने फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के अंदर जो बिहार में सर्वदलीय कमेटी बनी उसमें भी योगदान दिया। तो मेरे पास अपना आइडेंटिटी क्राइसिस नहीं है, भले मैं बहुत प्रसिद्ध ना हूँ मगर आइडेंटिटी क्राइसिस नहीं है। और कांग्रेस पार्टी के अंदर भी मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट पद दिया गया दो हज़ार उन्नीस चुनाव के पहले। अब रही बात कि अगर दो मिनट का फेम चाहिए होता तो दो हज़ार पंद्रह के चुनाव के अंतर्गत जो मैंने उनको पूरा इलेक्शन कैंपेन का जो डिज़ाइन दिया था, जिसको आप देख सकते हैं, वो मेल पर है।
और वह हम मुझे बुला रहे हैं, वो अपने कंपनी आईपैक के दो डायरेक्टर्स को कह रहे हैं कि इनका लॉजिस्टिकल अरेंजमेंट किया जाना चाहिए, कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद से कई सारे ईमेल एक्सचेंजेस हैं, तो मैं उन सारे ईमेल का एक्सचेंज का लेकर के जब वो नई नई प्रसिद्धि हासिल कर रहे थे, शोहरत कर रहे थे, तो मैं ये कह सकता था कि मुझे ये प्रसिद्धि चाहिए। उस समय जब वो बहुत नए नए उनकी नाम मिल रही थी, मैं आज भी मानता हूँ कि मैंने वो उनको दिया है, मगर ये क्रेडिट Prashant Kishor को ही जाना चाहिए। और मेरा दिल इतना बड़ा है और मुझे ये नहीं चाहिए दो मिनट का फेम। आज भी अगर वो माफ़ी मांग ले तो मैं कल से नहीं आऊँगा मीडिया के सामने, मुझे कोई शौक नहीं है प्रसिद्धि का। ये मामला यहीं खत्म हो जाएगा और मैं Prashant Kishor के बारे में इन, इन उस मुद्दे को लेकर चर्चा ही नहीं होगी।
चाह क्या रहे हैं? केस किया आपने, कोर्ट में भी केस किया है, लेकिन अब आप चाहते क्या है, इस केस को परस्यू करना चाहते हैं या फिर और कुछ?
अगर Prashant Kishor को लगता है कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है तो ये के कोर्ट केस परसू होगा। अगर वो कहते हैं कि उनसे गफलत हुई है, कुछ कंफ्यूजन हुआ है, वो माफ़ी मांग लेते हैं, तो मुझे इस चीज़ को वापस करने में कोई दिक्कत नहीं है।
तो Prashant Kishor के ऊपर आरोप लगाए गए हैं, कंटेंट चोरी का, डेटा चोरी का आरोप लगाया है कांग्रेस नेता shashwat gautam ने और एफआईआर दर्ज कराया गया है उनके खिलाफ। और shashwat gautam का कहना है कि अगर Prashant Kishor ये मान लेते हैं कि उन्होंने वाकई में ऐसा किया है तो वो उनके खिलाफ सारे जो आरोप हैं उनको वापस ले लेंगे। कैमरा पर्सन दीपक कुमार के साथ रोहित सिंह।